दो हुलो तुडेंट हाव रूपर यूटूब चैनल पंकज फिजिस गुलाथी शुडेंट आपको इच चैनल सबसे असान देखने को मिलती है तो इसी कैटेगरी में आज हम पढ़ेंगे बीएसी सिक्स एंप सॉलिस्टेट मैंनो फिजिक्स यूनिट टू का एक और इंपॉर्टन टॉपिक जिसका नाम है रैसी प्रोकल लैटिस ऑफ सिंपल क्यूबिक क्रिस्टल लैटिस इसमें हम रैस सेंटर क्युबिक क्रिस्टल लैटिस के बीच में तो कि चले शूरू करते हैं आज के नाम है रैसी प्रोकलाद लैटिस और क्यूबिक क्रिस्टल लैटिस्टल कब लैटिस है वो हम ड्राउ कर रहे है यह है X-axis यह है आपकी Z-axis और यह है आपकी Y-axis तो सबसे पहले हमें सेलेक्ट करना पढ़ेगा एक औरीजन औरीजन होगा यह तो जो क्यूब हमने लिया है Simple Cubic लिया है और इसकी Simple Cubic के अंदर जो Age Length होती है वो सबकी सेम रहती है यहां से लेकर यहां तक भी A है यह Length भी आपकी A है यह Length भी आपकी A है तो सुदेंस औरीजन से यहां तक की जो Vector होगा जिसको हम बोलेंगे A Vector वो किसके बराबर होगा A into A I Dot यहां से लेकर यहां तक की Length A है तो साथ में आपको Unit Vector I Cap से Multiply करना पड़ेगा जो की है Unit Vector Along X Axis Similarly यहां से लेकर यहां तक जो Vector होगा हमारा Primitive Transition Vector उसकी Value कितनी होगी वो होगी हमारे पास C Vector is Equal to C K Cap K Cap is the Unit Vector Along Z Axis तो Similarly यहां से लेकर यहां तक जो Primitive Transition Vector होगा That will be B Vector और वो कितना होगा हमारा यहां पराब C नहीं A लेंगे क्योंकि हर जो Edge है वो A Length की है यहां से लेकर यहां तक भी A है और B Vector कितना होगा Similarly A into J Cap J Cap is the Unit Vector Along Y Axis चुने जब कोई टॉपिक पूछा जाएगा तो अब इसमें लिखके क्या हैंगा आए वो देखते हैं Let A Vector, B Vector and C Vector be the Primitive Translation Vector of Simple Cubic Crystal Lattice Along X, Y and Z Axis A, B, C, A Vector, B Vector, C Vector किया है यह है Primitive Translation Vector of Simple Cubic Crystal Lattice A Vector है Primitive Translation Vector Along X Axis V Vector है Primitive Translation Vector Along Y Axis C Vector है Primitive Translation Vector Along Z Axis Simple Cubic Crystal Lattice के अंदर जो Atoms Present होते हैं वो शुरुफ Corners पर Present होते हैं जो Lattice Points होंगे जहां पर आप एक प्लेस करेंगे वो सरफ Corners पर Present होंगे जो होुआ जोन कर दिया इस Lattice Points को इस Lattice Points से Joined कर दिया और एक प्लेस कर दिया और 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 आपने यहां से यहां तक का प्रिमिटिव ट्राइशन वेक्टर लेना है वो होगा ए वेक्टर वो होगा ए इसी तरह से अगर आपको बी वेक्टर लेना है यहां से यहां तक का प्रिमिटिव ट्राइशन वेक्टर लेना है तो वो होगा ए जे कैप और अगर आपको यहां से लेके यहां तक का यहां से ल रहती है हमने यहाँ पर एज लेंग जो है वो एली है वेर आई कैप जेकर के कैप और और्थोगनल यूनित वेक्टर्स अलॉंग एक्स वाई जैंट एक्सिस रिस्पेक्ट विजन इसके डेरिवेशन करेंगे नेक्स सेक्षण में लास सेक्षण में अब अब क्या देखेंगे हमारी पास लेट करेंगे को let a star vector b star vector and c star vector be the primitive translation vectors of reciprocal lattice सब्सक्राइब तो सुट्ट्स सिंपल क्यूबिक क्रिस्टल लैक्टिस का रैसीप्रोकर लैक्टिस होगा उसके जो उसके अंदर भी primitive transition vectors होंगे वह भी तीन होंगे उनको हमने लैट कर लिया इस्टार वेक्टर इस दा रेंसे स्टार ज़ो परेमिट्व ट्राइशन वेक्टर में स्टार् सिरालों एंडर का उ filmmakers के Z है वो हमें पता है क्या वाफित है स्रांपर तर्पक्र सब्सक्राइब इस्टार इस इक्वोल टो टो पाई इंटु ब्रस कि और एक्टतर दाट बी क्रॉस सी ड поговор है कि यह हमारी lot certainly befía ऻि difet जो थी यह वोती है वह घुद आई क्षे क्रॉस ए ऻी वेक्टर upon a vector dot b cross c vector पहले b cross c आएगा पिस c चाहँ छोड़ा आपने मन से शुरू होगा c cross a और denominator में same रहेगा यह होगी हमारी fifth equation इसी तरह से आप c star की value लिखेंगे two price हमें same रहेगा आपने a पर छोड़ा है तो a चाहँ शुरू करेंगे a star b star c star के a b c के साथ तो यह सुरूर्ण्स हमें पता है अब हम b cross c की value निकालेंगे यहाँ पर फोर्थ equation में b vector c vector की value पूट करेंगे means c value और यह value पूट करेंगे और साथ में निकालेंगे a vector dot b vector cross c vector की value और वो values हम इन equation पूट करेंगे तो हम देखेंगे a star b star c star की क्या values निकल गया रही है वो हम करेंगे next section में तो शुरूर्ण last section हम a star b star c star का relation देख चुके थे a vector b vector c vector के साथ सबसे पहले हम value find करेंगे a vector की a star vector की तो a star vector की value है 2 pi cross b vector cross c vector पॉट में a vector dot b vector cross c vector सबसे पहले हमें value find करनी है b vector cross c vector की तो पहले value find करेंगे b vector cross c vector b vector की value हम यहां से उठाएंगे second equation से और into c vector की value हम यहां से उठाएंगे तो a into a हो जाएगा a square और साथ में j vector cross k vector ऐसी रहेगा अब a square into j cross k होता है i cap इसको हम देदेंगे equation number 7 हम निकालेंगे value a vector dot b cross c vector की value a vector dot b cross c vector is equal to a vector की value हम first equations उठाएंगे जो की है a i cap और dot ऐसी रहेगा और b cross c की value जो हमें निकाली है वो निकाली है 7th equation में जिसकी value आई है a square i cap तो a into a square ही हो जाएगा a cube और i cap into i cap i cap dot i cap dot products of two same unit vectors is one तो a vector dot b vector cross c vector की value आच चुकी है और वो आई है a क्यों यह है equation number 8 अब हम क्या करेंगे 7th और 8th equation की value 4th में डालेंगे यूजिंग यूजिंग 7 and 8 in equation number 4 तो यूजिंग पूट कर दे शूजिंग देते हैं a star vector की value निकाल काती है 2 pi ऐसी रहेगा साथ में है b cross c और b vector cross c vector की value निकल के आई है a square into i cap upon में था a vector dot b cross c vector उसकी value equation number 8 के according निकल के आई है a q तो a square से लिखट जाएगा क्यों मिच्चे एक a मिचाएगा तो a star vector की value निकल के आई है 2 pi by a into i cap यह है हमारी question number students 9th तो a star की vector value निकल चुकी है next section में value find करेंगे b star vector और c star vector की last section में a star vector की value निकाल चुके था जो के निकल गए थी 2 pi by a i cap और last section में एर्थ equation में निकाल ले थी एर्थ equation में क्यों लिक खिरा ने दिया क्योंकि अब ये use होएगी a vector dot b vector cross c vector is equal to a q by 8th equation में अब हमें इस moment निगालने है b star vector की value b star vector की value equation number 5 में थी और equation number 5 में देखिए क्या गा term सारी या right hand side में एक आ रहा है c vector cross a vector इसकी value find करनी है और denominator में आ रहा a vector dot b vector cross c vector जिसकी value हम 8th equation में find out कर चुके है और इसकी value denominator की value निकल के i थी 8th equation में वो थी a cube वो हम as it is use करेंगे है आपर तो सबसे पहले हमें इस 5th equation को solve करने के लिए c vector cross a vector के value find करनी है तो आई ये पहले वो करते है c vector की value है third equation recording a k cap cross a vector की value है first equation recording a i cap तो a into a a square हो गया k vector cross i vector और k unit vector cross i unit vector होता है j cap में j unit vector तो ये आगे c cross a vector के values को हम देते है question number 10 using 8 and 10 in 5 5th question नमारी ये थी b star vector is equal to हो जाएगा 2 pi c cross a vector c vector cross a vector के value निकल के आई है a square j cap और denominator में था a vector dot b vector cross c vector जिसकी value 8 थी question हम पिछले section में निकाल चुके थी और वो value निकल के आई थी a q तो a square से 1 कट जाएगा तो b vector star vector की value है जाएगी 2 pi by 8 और इसको साथ में आएगा j cap तो इसको हम लिख रहते हैं साइड में बी स्टार वेक्टर की value और यह होगी मारी question number 11 नेक्स section में स्टार वेक्टर की value हम value find कर चुके हैं अब हमें लास्ट वेक्टर करने हैं वह सी स्टार वेक्टर और उसके बार हम देखेंगे स्टार वेक्टर की value find कर चुके तो उसको दिया था हमने equation number 11 अब बारी है सी स्टार वेक्टर की value find out करने के लिए जिसकी value equation नमबर 6 में हम निकाल चुके थे लिख चुके थे फैले तो वह value थी 2pi into a vector cross b vector upon में a vector dot b vector cross c vector यह जो denominator है c star vector में जो denominator आ रहा है यह समय common था चाहे वो a star vector हो चाहे वो b star vector हो तो यह चीज common रहेगी समय और 2pi समय सेम रहेगा सरफ bracket इस bracket में change आएगा समय a star vector में इस bracket में आ रहा था बी क्रॉस c vector बी स्टार vector में यहां पर आ रहा था c vector cross a vector c star vector में यहां पर आएगा a vector cross b vector तो हमें value find करनी है a vector dot cross b vector के value find करनी है a vector हम उठाएगा यहा से a i first equation से cross b vector वेक्तर की value हम उठाएगे second equation से तो इनको multiply करेंगे जब तो यह आजएगा i cap cross j cap और i cross j होता है हमारा k cap तो इसको हम देज़ते है equation number 12 अब हम 8th equation और 12th equation को use करेंगे equation number 6 ने और value find करेंगे c star vector की using 12 and 8 in 6 you will get c star vector is equal to 2 pi ऐसी देगा a cross b vector a cross b vector की value निकल के आए थी a square into k cap और denominator में था a vector dot b vector cross c vector उसकी value 8th equation में निकाल चुके थे वो थी a cube इससे ही cancel हो जाएगा तो के पास c star vector की value निकल के आएगी 2 pi upon a k cap इसको हम देता है equation number 13 और इसको भी हम side में लिख देते हैं c star vector की value निकल के आएगे 2 pi by a k cap यह है 13th equation तो students इसके आगे हम करेंगे next step में लास सेक्सें में a star vector b star vector c star vector की value निकाल चुके थे जिमकी values निकल गया थी 2 pi by a i cap b star vector की value निकल गया थी 2 pi by a j cap c star vector की value निकल गया थी 2 pi by a k cap रहे हैंаз duplicate रहे हैं और यहां पर धस्टेशन यहां पर थी 2 pi by a यहां पर जे कहाँ रहे जहाँ अब यहां पर भी केक आए बारा यहां पर तो इसको हम नगलेट कर दें अगर तो हमारे दो और यूनित रेक्टर से आई जे के आई जे के वह दोनों में सेम मैनर में प्रेजेंट है तो हम यह कहा सकते हैं कि जो को रेसीप्रोकरल लेटीश होता है सिम्पल क्यूबिक क्रिस्टल लेटीश का वह भी सिम्पल ऐसे होता है तो लाज दो इस टापिक सिंपल क्यूबिक क्रिस्टल लैटिस का रेसीप्रोकर लैटिस भी सिंपल क्यूबिक क्रिस्टल लैटिस होता है यह इस टॉपिक का सब्सक्राइब करेंगे और यह लाइन लेक्राइब जरूर बनाएंगे तो आज का टॉपिक आपको आपको आज का लेक्ष्ट समझ आया हुगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में थैंक यू सो मच